चलिए बात को लेते हैं एहम खबर की तो हर्याना चुनाव रभारी धर्मेंद्र प्रधान से मुखे मंतरी ने मुलाकात की है विधान सबाद चुनाव समेट कई मुद्दों पर बंथन हुआ है सीम नायब सैनी ने प्रधान मंतरी मोधी का धन्यवाद भी किया है और कॉंग्रेस पर भी निशाना साधा है हर्याना में फिर से बीजेपी के सरकार बनने का यहां पर जावा करते हुए नायब सैनी तो हर्याना में विधान सबाद चुनावों को लेकर बीजेपी आक्टिव है और बैठकों का दौर लगातार देखने को मिल रहा है और हमने कहा है कि जो अगनी वीर है आधनिय परधान मंत्री जी का एक बड़ा वीजन है परिकल्पना है और हमने एक भी अगनी वीर वो फरी ना रहे उसके लिए अलग पॉलसी हर्याना के अंदर बनाई है जिसकी परसंसा आधनिय परधान मंत्री जी ने की है मैं आदनिय प्रधान मंत्री जी ने जो हर्याना की प्रवसंसा की है उसका मैं दिल से धन्यवाद करता हूँ विए जो परिकल्पना है उस परिकल्पना को हम मजबूती से आगे बढाने के लिए काम कर रहे हैं कि भारतिय जनता पार्टी उनके सम्मान के अंदर लगी हुई है मुझे ये भी आज आप लोगों को बताते हुए बड़ा फ़कर हो रहा है कि हमारे जो भारत मा की रक्षा करते हुए अपने आपको इस भारत भूमी को अपर कुरुवान हो जाते हैं हमारे सरकार में ये भी निरने किया है कि उनको करोडर रुक्री का मोज़ा है ताकि परिवार को किसी पर्कार की कोई दिक्त ब्हु क्योंकि लखसण आगया है और मजबूती से हम ये रक्षना योजना क्योंकि एक मिशन मोड के अंदर हम काम कर रहे हैं मैं ये भी देखता हूँ कि 2014 का हरियाना, 2014 का हरियाना, non-stop हरियाना, गती से अगे बढ़ रहा है और लोगों ने भी ये तैय कर लिया है कि हरियाना को नरेंदर मोडी जी के नित्रितों में non-stop ही आगे बढ़ाना है कोई किन्तु प्रंतु नहीं है हमारा भी विकास को लेकर के अजंड़ा एकदम सप्रस्ट है, खूला है लोगों का भी अजंड़ा एकदम कलियर है कि हम तीसरी बार मोडी जी के दित्रितों में हरियाना में बड़े बैंड़िट के साथ सरकार बनाएं सब योजना वो हमने बनाई है और उसके अंदर क्यांकि अगर किसी ने अपने टेस्ट कराने है तेस्ट प्राइवेट सी में भी जाकर करा सकता है और डॉक्टर लिखेगा तो वो टेस्ट होगा और उसका बहुत अंसरकार करेगी। कॉंग्रस के पास जब मुद्दा नहीं होता इस परकार की वो यात्राएं हर्याना मांगे हिसाब। वो लेकर के निकले हैं प्रंतो हर्याना के लोग उनका 10 वर्स का कारे काल रहा। उसका भी हिसाब माँग रहा है उसका बताना चाहिए किस परकार से दलित लोगों को पलायन करके जाना पड़ा। किस परकार से दलितों के घरों को जला दिया गया।